Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं important interview question and answers on centrifugal pump, और ये इसका पार्ट टू है। इससे पहले हमने पार्ट वन अपलोड कर दी है, आप उसको भी जा करके चैनल पे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ।
नौ सौ तीस।
से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, what is the basic difference between single stage and multi stage centrifugal pump. यानी कि आपको ये बताना है कि बेसिक डिफरेंस क्या होता है एक सिंगल स्टेज और मल्टी स्टेज Centrifugal pump में। तो जो सिंगल स्टेज Centrifugal pump होता है उसमें एक सिंगल इम्पेलर यूज होता है, जबकि जो मल्टी स्टेज pump होता है उसमें दो या फिर दो से ज़्यादा इम्पेलर सीरीज में यूज होते हैं। जो डिस्चार्ज होता है पहले इम्पेलर का वो सक्शन हो जाता है दूसरे इम्पेलर के लिए, और जो हेड होता है, हेड डेवलप होता है, वो सारे स्टेज के हेड जो है वो उनको टोटल किया जाता है, ऐड हो जाता है, यानी कि हेड आपको बहुत ज़्यादा मिलता है मल्टी स्टेज Centrifugal pump में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, how many types of centrifugal pump are available based on the suction and discharge arrangement. यानी कि सक्शन और डिस्चार्ज अरेंजमेंट के अकॉर्डिंगली Centrifugal pump कितने टाइप्स के होते हैं। सक्शन और डिस्चार्ज के अकॉर्डिंगली यानी कि उसके हिसाब से तीन टाइप के होते हैं अरेंजमेंट Centrifugal pump में। पहला हो गया एंड सक्शन टॉप डिस्चार्ज, और तीनों का इमेज यहाँ पर है। दूसरा हो गया टॉप सक्शन टॉप डिस्चार्ज, यानी टॉप से ही सक्शन होगा, टॉप से डिस्चार्ज होगा। पहले वाले में एंड साइड से सक्शन होगा और टॉप से डिस्चार्ज होगा। तीसरा हो गया साइड सक्शन साइड डिस्चार्ज, और इन तीनों में सबसे ज़्यादा ए वाला यूज होता है, पहला वाला एंड सक्शन टॉप डिस्चार्ज वाला यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, why eccentric reducers are uses at pump suction side. यानी कि pump का जो सक्शन साइड होता है उस साइड में एसेंट्रिक रेड्यूसर्स को क्यों यूज किया जाता है, उसके पीछे क्या कारण है। तो इसका आंसर है to avoid air locking and cavitation, यानी कि एयर लॉकिंग और कैविटेशन की प्रॉब्लम से बचने के लिए इसेंट्रिक रेड्यूसर्स का इस्तेमाल किया जाता है pump के सक्शन साइड में। जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, पहले इमेज में यहाँ पर एयर ट्रैप, एयर लॉक हो गया, वहाँ पे एयर ट्रैप्ड हो गया है, जबकि दूसरे इमेज में आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने इसेंट्रिक रेड्यूसर यूज़ किया है सक्शन साइड में और यहाँ पे एयर एयर लॉक की प्रॉब्लम नहीं हो रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the function of wear ring in pump. यानी कि Centrifugal pump में जो वियर रिंग होता है उसका क्या काम होता है।
वियर रिंग्स जो होते हैं वो रिप्लेसेबल रिंग्स होते हैं, यानी कि उन्हें आप रिप्लेस कर सकते हैं समय समय पर और इन्हें रिप्लेस किया भी जाता है। इम्पेलर के साथ अटैच होते हैं और pump के केसिंग के साथ भी अटैच होते हैं। जो इम्पेलर के साथ अटैच होता है उसे रोटरी वियर रिंग कहा जाता है, जबकि जो आपका केसिंग के साथ फिट होता है उसे स्टेशनरी वियर रिंग कहा जाता है। इसका मेन फंक्शन होता है pump के केसिंग और इम्पेलर को वियर होने से बचाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the function of gland packing in centrifugal pump? यानी कि जो ग्लैंड पैकिंग का इस्तेमाल किया जाता है Centrifugal pump में, उसका क्या फंक्शन होता है ये आपको बताना है, उसको क्यों यूज़ किया जाता है। तो ग्लैंड पैकिंग का इस्तेमाल किया जाता है सीलिंग के लिए। Pump केसिंग और शाफ्ट के बीच में जो गैप बचता है, जो क्लियरेंस बचता है, वहाँ पर ग्लैंड पैकिंग्स को फिट किया जाता है ताकि बाहर का जो फॉल्स एयर है वो pump में ना जाए और pump एयर ना ले, जो भी फ्लूइड वो pump कर रहा है उसको pump करता रहे और एयर सक्शन ना करे, क्योंकि अगर एयर ले लेगा pump तो वो फ्लूइड को फिर pump नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, explain static suction discharge and total head, यानी कि static suction head, static discharge head और टोटल स्टैटिक हेड क्या होता है Centrifugal pump में, वो आपको बताना है। तो इन तीनों को समझने के लिए ये एक डायग्राम है, ये इमेज है, आप देख सकते हैं यहाँ पर pump है और इसका सक्शन एंड यहाँ पर है लेफ्ट साइड में, और ऊपर में आप देख सकते हैं ये इसका डिस्चार्ज एंड है। Pump के सेंटर लाइन से लेकर के वो पॉइंट जहाँ से वो लिक्विड को लिफ्ट कर रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टैटिक सक्शन लिफ्ट लिखा हुआ है, यही होता है इसका स्टैटिक सक्शन हेड है, ठीक है। और pump के सेंटर लाइन से लेकर के वो पॉइंट जहाँ तक फ्लूइड को वो pump कर रहा है, डिलीवर कर रहा है, डिस्चार्ज दे रहा है ना, वो हाइट क्या होता है, स्टैटिक डिस्चार्ज हेड होता है, जैसे कि यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हैं। और जब हम इन दोनों को ऐड कर देंगे, जोड़ देंगे, यानी कि पूरा जहाँ से सक्शन ले रहा है वहाँ से लेकर के जहाँ तक डिस्चार्ज दे रहा है वहाँ तक, तो ये हो जाता है आपका टोटल स्टैटिक हेड। Pump के हेड को फीट में या फिर मीटर में मेज़र किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।